हलो कैसे हो आप सब आज हम 3D गनेशा बनाएंगे कले और कार्डबोड का यूज़ कर लोगी और एक ब्लैंग पेपर पे पहले गनेशा को ड्रॉ कर लोगी और फिर कार्डबोड को उसी शेप में कट कर लोगी उसके बाद मैं कले की हेल्प से गनेशा को शेप देना चोटे चोटे पार्ट जो है जो ट्रीकी पार्ट है वह पहले में ब्लैंग पेपर पे जो मैंने गनेशा ड्रॉ किया है उस पर कट करके और फिर फेवी कॉल के हल्प से कार्डबोड पर स्टिक कर दूए यह जो गनेशा में बना रही हो ना यह बहुत ही इजी और बहुत ही सुन्दर दिखने वाला है और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इसे मल्टी परपस यूज़ किया जा सकता है जैसे कि हल्दी कुमकुमदानी शोपीस वाल हैंकिंग जो आप यूज़ करना चाहो ना वैसा यूज़ कर सकते हो इसको मैंने क्ले से ही छोटे छोटे सारे पा करके उसको सर्फेस को एकदम प्लेइन कर देना है जब आपको अभी तक की प्रोसेस कैसी लगी यह कमेंट्स में ज़रूर बता है जब भी मैं क्लेका यूज़ करती हूँ ना तो मुझे इससे कुछ भी बनाने में इतनी है और पहले-पहले मुझे थोड़ा सा डर लगता थ इसे यूज़ करना और मुझे बिल्कुल भी नॉलेज नहीं था कि इसे केसे हैंडल करू या फिर पर जब धीरे-धीरे मैंने यूज़ करना स्टार्ट किया न तब बहुत ही अच्छे से अब मैं कर पाती हूँ आप भी अगर ट्राय करोंगे न तो धीरे-धीरे आपको भी जाएगा फिर जब ये कले अच्छे से ड्राय हो जाएगा तब मैं इस पर जैसो का एक कोट अपलाई करूंगे अगर आपके पास जैसो नहीं है तो आप वाइट कोट कर सकते हैं फिर मैं जल्दी से कलर करना स्टार्ट कर दूंगी और फिर लास्ट में एक वार्णिश का को ुमुमुँ जुमुमुमु hop